नमस्कार, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया और बहुत फ़ोन आए हमारी ऑल इंडिया जो हमने कल एक एक्स्ट्रा शीट के बारे में बात की थी और कुछ लोगों के डाउट भी थे और मैं क्विकली डाउट क्लियर कर दूं आपको ना, शायद मैंने पहले भी एक वीडियो में क्लियर किया था पर शायद उसमें बल्ट काफ़ी चीज़ें क्लियर कर दी थी, तो ये कभी कभार क्या चीज़ खो जाती है जब आप बहुत सारी चीज़ें इकट्ठे बात करते हो। तो ये है कि सब कहते हैं सर आपकी लिस्ट में भी हमने नोटिस करा कि जो, जो भी कॉलेज लास्ट ईयर खुले हैं गवर्नमेंट के वो आपने थोड़े नीचे रखे हैं, चाहे यूपी के हों चाहे वो तेलंगाना के हों। यूपी के तो खैर खुले दो साल हो गए, तो क्या नए कॉलेज या जो पहला साल कॉलेज का होता है वो ठीक नहीं होता? और मैं हमेशा आपको समझाता हूँ कि ना इन सवाल का जवाब कभी भी ना यस नो नहीं है। देखिए, जब कस्तूरबा ग्रुप ने मणिपाल टाटा खोला पहले साल, चार साल पहले, तो वो पहले साल में ही सुपर हिट था, क्योंकि वो जो ग्रुप है वो जो एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो पहले साल में ही परफेक्ट करेंगे। और कुछ लोग सोचते हैं ना जी पहले साल में कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, वो नहीं होती हैं, क्योंकि उन ग्रुप को तो एक्सपीरियंस है ना पचास साल का, तो वो लॉन्च करने से पहले ही सारी तैयारियां करेंगे, राइट। तो कुछ लोग हैं जो पहले साल में सुपर हिट काम करते हैं और कुछ लोग हैं जो पाँच साल आठ साल बाद भी स्ट्रगल कर रहे होते हैं because of bad quality, लो जो लोकेशन ख़राब है। तो देखिए, पहला साल is not a hard core criteria, या दूसरा साल या तीसरा साल, या कुछ लोग कहते हैं रिकग्निशन वर्सेस परमिशन, भाई वो तो हर तीन साल बाद लेनी होती है। तो किसी कोई कॉलेज रिकग्नाइज्ड हो भी गया तीन साल में, पता चले वो पाँचवें साल में दोबारा से डी रिकग्नाइज हो जाएगा, जो राजस्थान के हुए थे दो साल पहले, याद है आपको, वो भी चार, एक आध भी नहीं। तो फिर ये क्या चक्कर है, मतलब what is the logic, how do we proceed, how do we say कि क्या ठीक है क्या गलत है, कैसे हम काम करें। तो देखिए मैं वही समझाता हूँ। तो पहले इसकी तो सरकारी में क्या दिक्कत है, और आपको एक और चीज़ मैं समझाता हूँ इस वीडियो में। सरकारी में खासकर मेडिकल कॉलेज खोलना is also a political point. जब मैं हमेशा तो I am not only MBBS consultant, हम तो एक करियर काउंसलर हैं और एक दुनिया को बहुत बड़े नज़रिए से देखते हैं। तो जब अचानक से तेलंगाना में कॉलेज खोले जाते हैं इस साल, या दो साल पहले यूपी में खोले गए थे, या इस साल अभी भी कोशिश जारी है कि यूपी में बारह कॉलेज और आ जाएँ, क्योंकि सारी एजुकेशन में बीटेक बीबीए तो आपको पता ही है कि पिट चुकी है, मतलब other than top colleges. MBBS college खोलना आज भी एक राजनीतिक मुद्दा है। मतलब राजनीतिक पार्टियां इस बात को बढ़ चढ़ के बोलती हैं कि हमने अपने टेन्योर में इतने कॉलेज खोले, और मैं सब पार्टियों की बात कर रहा हूँ। तो इलेक्शन वाले ईयर में दबा के कॉलेज खोले जाते हैं। जैसे इस साल तेलंगाना में इलेक्शन है तो अनाउंस कर दिए गए हैं, राजस्थान में अनाउंस कर दिए गए हैं, क्योंकि आप इस बात का मुद्दा बनाते हो कि देखो हम तो हर बच्चे को सरकारी मेडिकल सीट दे रहे हैं, और मतलब एक बात फैलती है इससे कि सरकार ने हमारे लिए काम किया। तो कोई जैसे फ्री बिजली या किसान माफ़ी या वो होता है, उसी श्रेणी में आता है सरकारी मेडिकल कॉलेज खोलना। अब इशू क्या है कि एक सरकारी मेडिकल कॉलेज खोला जाता है प्लानिंग के साथ, कोई दिक्कत नहीं है कि आपने प्लान किया, तीन साल पहले बिल्डिंग बनानी शुरू करी और आज खोला। एक होता है कि हमें पॉलिटिक्स के लिए आज इसी सेशन में लॉन्च करना है क्योंकि चार महीने बाद इलेक्शन है या आठ महीने बाद <clears throat> central election है। तो उन ज़िलों में जो जिला अस्पताल होते हैं उनमें कॉलेज खोला जाता है।
अस्पताल तो है ही, जैसे काफ़ी अच्छे भी खोले गए जैसा मैंने कहा, लेकिन आज तो उस अस्पताल की बिल्डिंग भी शुरू भी नहीं हुई है। तो उसी जिला अस्पताल में जो चार कमरे थे ना डॉक्टरों के लिए या कुछ और फ्री कमरे थे, उसको बना दिया मेडिकल कॉलेज। बच्चों के लिए हॉस्टल्स नहीं होते, मतलब कुछ भी सुविधा ही नहीं है। जिला कॉलेज वाला इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिला अस्पताल वाला माहौल है, और उसमें आपने छः कमरे दे के आपने मेडिकल कॉलेज लॉन्च कर दिया। तो उस कॉलेज में जब आपका बच्चा पहले साल या पहले टेन्योर में जाएगा तो क्या सीखेगा, आप ये बताइए। मैं सरकारी की बात कर रहा हूँ, ना उनके पास प्रोफेसर्स हैं, ना फैकल्टी है, ना क्लासरूम का इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना इक्विपमेंट है। वो कॉलेज खोल दिया जाता है सिर्फ पॉलिटिक्स के लिए। और जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि सरकारी तो फिर भी कोई नहीं छोड़ता, तो ठीक है जी आप मत छोड़िए, आपको मैं कह भी नहीं रहा सरकारी कॉलेज छोड़ने के लिए। तो उसकी वजह से हम लोग आ, लेते हैं क्योंकि फ्री है भाई, साठ सत्तर हज़ार फीस होती है, तो क्वालिटी को इग्नोर करके हम उन कॉलेजों को ज्वाइन करते हैं। मैं बड़ा खुल के बोलता हूँ कि मेरे कई क्लाइंट्स होते हैं जिन्हें सरकारी कॉलेज मिल रहा होता है, पर वो कहते हैं कि सर सरकारी में टॉप सत्तर में जाएंगे, नहीं तो फिर अपन प्राइवेट में कस्तूरबा वगैरह ले लेंगे, हमारे लिए सत्तर अस्सी लाख रुपए देना बड़ी बात नहीं है पूरे कोर्स के। या कर्नाटका के शानदार कॉलेज जो स्टेट प्राइवेट के हैं, जो खाली आपको टोटल मिला के आपके पचपन लाख लगते हैं। तो कई मेरे क्लाइंट्स होते हैं जो सरकारी सीट छोड़ के कर्नाटका स्टेट प्राइवेट लेते हैं, कैंपेगौड़ा, बी जी एस, विदेही वगैरह, जो ये पाँच सौ सत्तर, पाँच सौ अस्सी नंबर की रेंज के हो गए, या कुछ कुछ जैसा मैंने कहा छः सौ बीस वाले भी, जिन्हें सरकारी में वही टायर टू वाले कॉलेज मिलने वाले हैं, जहाँ इंफ्रा नहीं है, कुछ नहीं है, बिकॉज दे हैव मनी. और यही एज ए काउंसलर मैं हमेशा कहता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है कि छः सौ तीस आगे तो सरकारी लेना ही लेना है। अगर आप अच्छे घर से हैं, आपके पास पैसा है, तो कुछ सरकारी कॉलेज ऐसे हैं जहाँ बिल्कुल बच्चा पढ़ नहीं पाएगा, नेक्स्ट में भी दिक्कत में आ जाएगा और फ्यूचर में भी वो लर्निंग नहीं कर पाएगा। उससे अच्छा है आप कस्तूरबा जाइए, मणिपाल टाटा जाइए, कर्नाटका स्टेट में जाइए। मैं आपसे सवा करोड़ खर्च करने को नहीं कह रहा, पर चूँकि आपके नंबर छः सौ हैं तो फिर तो आपको तो पचपन साठ पचहत्तर के बजट में बड़े शानदार कॉलेज मिल जाएंगे जो आपको पढ़ाएंगे, और that is the main logic. तो सरकारी तो मैं अगर नया खोला गया है लेकिन प्लानिंग के साथ खोला गया तो वो अच्छा होगा, लेकिन सरकारी सिर्फ अचानक से खोले जा रहे हैं, जैसे यूपी के बारह पूरी कोशिश की जा रही है कि अभी भी लॉन्च हो जाए। और मैंने आपको वीडियो में बताया था कि काउंसलिंग भी डिले भी उस वजह से हुई है कि वो पूरी कोशिश कर रहे थे कि यूपी के बारह कॉलेज को अप्रूव कराने की, और अभी भी कोशिश जा रही है कि वो राउंड टू में एंट्री कर जाएँ colleges, आपको मालूम है। प्राइवेट में भी सेम लॉजिक है कि अगर वो अमृता की ग्रुप से आ रहा है तो वो पहले साल ही शानदार होगा, वो टाटा मणिपाल की ग्रुप से आ रहा है पहले साल ही शानदार होगा, एम एम यू सादोपुर आ रहा है शायद पहले साल शानदार नहीं होगा पर चौथे साल तक शानदार बन जाएगा और पहले साल भी अबव एवरेज होगा। एस के एस मथुरा आ रहा है, पहले साल शानदार नहीं है, शायद शानदार दस साल में बनेगा बट पहले साल भी ठीक ठाक काम करेगा। और कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल मैं खुद बनिया हूँ पर बनिए लालाओं ने खोले हैं, सिर्फ पैसा कमाने के खेली हैं। मैं हर वीडियो में नाम नहीं लेना चाहता पर आप जानते ही हैं, जो कॉलेज पहले इंजीनियरिंग कॉलेज चलता था जिस बिल्डिंग में, पर चूँकि इंजीनियरिंग कॉलेज पिट गया तो मेडिकल कॉलेज खोल दिया।
जो इस भाव से, इस इंटेंशन से खोले जाते हैं, वो पहले साल में भी, आठवें साल में भी, दसवें साल में भी बेकार हैं। उनमें पीजी आ जाए तो भी बेकार है, सब कुछ बेकार है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए। ये क्लैरिफिकेशन है कि जनरली मैंने इस साल के तेलंगाना या राजस्थान के लॉन्च न्यू लॉन्च कॉलेज अपनी लिस्ट में नीचे क्यों रखे हैं। आप भी रखिए, चाहे आप नॉर्थ इंडिया से बिलोंग करते हैं, पर कुछ ये colleges ऐसे हैं जिनके अभी मैंने कहा ना क्लासरूम भी नहीं बना है, तो वहाँ जाके आपका बच्चा क्या पढ़ाई करेगा। उससे अच्छा है घर से थोड़ा दूर भेज देना, कम से कम पुराना कॉलेज हो। डेफिनेटली मैं लैंग्वेज, फूड को भी बहुत कंसिडरेशन देता हूँ, आप जानते ही हैं, और मैं पढ़ाई को तो देता ही देता हूँ, बॉन्ड्स को भी हमें देना चाहिए। इन सब फैक्टर को कंसिडर करके अपने आपको अपनी ऑल इंडिया कोटा की लिस्ट बनानी है, स्टेट की लिस्ट बनानी है, एंड ओवरऑल भी मैं कहूँगा कि आपको चॉइस करना अपने कॉलेज का कि अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो हमें सरकारी मिल भी रहा हो तो शायद हम नहीं लेंगे और टॉप क्लास प्राइवेट कॉलेज में चले जाएँ। यह आपके लिए, आपका दिन शुभ हो। हमसे संपर्क करना चाहें 9643362320 पे कॉल कीजिए और आगे हम आपको काउंसलिंग सर्विसेज के बारे में बताएंगे। मैं हमेशा कहता हूँ, मुझसे बात करने की फ़र्स्ट कॉल भी फ्री नहीं होती। बात करने के ढाई हज़ार रुपये, फेस टू फेस मीटिंग के पाँच हज़ार रुपये, और then we decide कि आपका पैकेज क्या होगा। पच्चीस हज़ार से डेढ़ लाख तक जाता है। प्योर सरकारी सीट के लिए ढाई पच्चीस हज़ार रुपये रहता है। मोस्टली प्राइवेट के लिए पचास हज़ार का पैकेज होता है। बहुत ही यूनिक केस होते हैं जिनके लिए हमें दस बारह काउंसलिंग भरनी पड़ती है, बहुत सारी प्लानिंग करनी पड़ती है, उनका केस वहाँ पर जाता है, या एनआरआई के जो केसेस होते हैं। ओके, आपका दिन शुभ हो। नमस्कार, बाय बाय।